पहले बहुत बार हुआ है और हमको लगता है कि आगे भी होते ही रहेगा यूंकि यह राजनीति खेल जो है वो बंद होता ही नहीं है अब सबसे बड़ी बात यही है कि बिहार ही में इस तरह का राजनीतिक खेल इतना सबसे ज़ादा क्यों होता है तो चलिए हमारी जनता के बीच में और अपनी उल्जन का सवाल का जवाब ढूंदते हैं और जनता से बात करते हैं आए तो देखे कि बिहार में जितना तेजी से मौसम नहीं बदल रहा है उतना तेजी से जो है वो सियासी लहर बदल जा रहा है ऐसा क्यों है भाईया बिहार में बार-बार इतना खेल क्यों होता है अब बिहार हर चीज की प्रथम जननी रही है जाय वो सोतंतरता संग्राम हो या सत्ता बदलने की जो केंदर सरकार की जो सत्ता बदलने की रणनीती हो जनना आयक करपुरी ठाकुर जी और हमारे जो जितने पुराने नेतागन रहे हैं लोही आ रहे हैं जी इत्तर परदेश से जाते हैं जब पड़कास जी रहे हैं जिन्होंने बहुत बड़ा केंदर सरकार को हटाने के लिए यहीं से बिगुल फुगाता और जैसा आपका सवाल है उस सवाल का जवाब गाम जनता के नाते में यही देना चाहूंगा कि राजनीत में हर कुछ जायज है राज करने के ल बिहार के दो कर्के मंतरी हैं तो उनका तो कोई भरोसा रहा नहीं है कि कभ वो किधर जाएंगे लेकिन अब चूकि ये आने वाला समय बताएगा कि और बिहार की जंदा बताएगी कि वह किसे बुख्यमंतरी के तौर पर बिहार में पुना रस्तापीत करती है जो लंबे समय कि अपने पार्टी को लेकरके जन्ता के बीच में जाए और जिस पार्टी के साथ लड़े उसको करतवय निश्चता के साथ बिना स्वार्थपन के साथ पूरी तरिकी से पूरी लगान से पांथ साल तक उसको चलाने का प्रियास करें ताकि जनता के नज़ा पर उनकी विश्वस्मेता बढ़ी रहा है देखें हमारे उल्जन का सबसे बड़ा कारण भाईया यही है कि चाहे कोई भी पाटी रहे चाहे RJD कहले या RJDU कहले या BJP कहले बाले ही आसपास कोई भी पाटी रहे सेंटर में रहते हैं नितीश कुमार लेकिन खेल इतना जादा होता है साल भर 6 महीने पे डेड़ साल पे इतना खेल होता है कि हमको लगता है कि 5 साल में वैसे तो एक ही खेल का नियम है लेकिन बिहार में यहां 4-5 खेल हो जाता है हम जादे कुछ नहीं कहेंगे कहना है कि जो जादे अत करता है न वो खुद अपने आप भस्म हो जाता है उपने खेल में फंसके अपने शुर्दान पूर जाता है हम लुकश कर भोजपूर जी लिए तो वह अपने जाल में फंसेगा जो जादे खेल करेगा और अपने आप स्वता समाप्त हो जाएगा नामों निसान नहीं रहेगा भाईया बिहार की राजिनिती में आज कल एक दम खेल मचा हुआ है ना बिहार की नाजिती कि कुछ कहा नहीं जा सकता है कि कत्मिक क्या जी होगा अब सब अपना-पना सत्ता के भूख है उचा अरे हम सत्ता को रहा है उचा रहा कि हम रहा ही सब हो जी हो रहा है मत ऐतना टुरत-चुरत साल भाट डadow साल च्रु महीना पर इतना त्थेल बड़ा अजीव लगता है। देखेए यह को हो रहा है इसमें जनता को सतर्क हो जला चाहिए। जनता गर सतर्क नहीं हो तो यह इसा ही कि यह चलाए इसको नहीं चलाने और इसको नहीं चलाने ऐसे करेंगे तो फिर इनको बहुत आगे चलेंगे खराबी होगा तरह जो चोर रहता था जो कोना खाली मिल गया उसमें घूस जाता था वह पांच का खेला होता था चार कोना एक पांच रहता था कोई अभी हो गया राजनिती में हो गया इस बात को कहने मानते हैं कल हम पढ़ रहे थे जब तो बहुत सारे लोग लिखे हुए थे कि बिहार के राजनिती का कोई माई बाप नहीं रह गया है अपने आप में वह एक तरह से ठीक भी है और न्यताओं के बनिश्पत यह माल लेजिए नितीश कुमाना तो काम बहुत अच्छा किया है नहीं वह अपने बनिश्पत उसमें अभी तक परिवारवाद और भरस्ता चार कारूप नहीं लगा है और भाजपा हो कॉंग्रेस हो इंडिया गठ बंदन कहिए या इंडिया गठ बंदन कहिए दोनों में परिवारवाद हैं लेकिन वहीं सैक्स है कि इसको परिवाद बाद नहीं है और नितीश कुमार जो है वह कहां जा रहा था बहुत लोग कह रहे थे कि नितीज कुमार जो है वो हो सकता है पाला बदल लेंगे क्या लगता है कि इंडिया लाइन्स पे उनको वैसा जगह नहीं मिल रहा है वैसा उनको भाव नहीं मिल रहा है जितना उजिस लायक है उस लायक उनको स्थान नहीं मिल रहा है जो भी रहे कारण जो भी रहे लेकिन में चुका है कि नहीं तौती दिन के बाद पता चलेगा जया बहिए बिहार की राजनीती में इतना खेल क्यों होता है कि आर जेटी में जो है वो नितीज कुमार के विशार धारा का संब्मान नहीं हो पा रहा है कि अब दबाव कितना उबर दास करेंगा बात सही है अब एक उनका विधायक बोलता है कि लालू जी के रहमो करम में इसके पहले भी पल्टी मारे है याद कीजिएगा साबुदीन बोला था कि लालू जी के ब्रामो करम में तब पल्टी मारा था अब मेन बार भाईया देखे चलिए कोई नेता बोल दिया कोई विधायक बोल दिया तो समझ में आता है किनिर उप यहाल हो घृ देखे बार बार जो है वहाल लगाते हैं कि निटीश कुमार पल्टी मारते हैं लेकिन सबसे वड़ी बात है कि निटीश कुमार के साथ कभी कभी ऐसा परिस्थिति हो जाता है क्यों मारता है क्यों मारता है हम दोनों गठ बंदन से कहेंगे कि अपने स्वार्थ में आप लोग पल्टी मरवाते हैं कुछ लोकल नेता के चलते कुछ दबाव में आप 20 का चुनाव लेजिए क्या एंडिये गठ बंदन नितिश कुमार को बोट दिया था जहां जहां हम तो वहिन बोले कि यह सब का दोस है कि अपने स्वार्थ में कि हम ही बने पर घुमंत्रिया परदान मंत्री इसके चलते हैं आज तक एक तो हकीकत है कि उस पर दाग नहीं है कि परिबार बात जाती बात का और भरस्टाचार का उन पर कोई आरोप नहीं है लेकिन और सब न पर लगा दोनों कट बंदन में लगा लेकिन उन पर नहीं लगा देखे बिलकुल बात सही है कि नितीश्कमार जो है वो अभी तक इस तरह के आरोपों से तो बरी हैं लेकिन एक आरोप जो है वो उससे बच नहीं पाते है और वो है पल्ति मारने वाला आरोप अब इस करता है नहीं तो राजनितिक हैं ऐसा नुमान उनको लग रहा है कि जिधर भारी पढ़ेंगों उनको मुखमंत्री बनाई है बिहार में जानते हैं कि सबसे बड़ा आंती में जो है उजाति एक नितिस कुमार तो नहीं है उनको भी मुखमंत्री बनाई है जातिवादी ने मार खा जाता है आपको बताए ला कि यूपी बिहार जैसा गंदा राजनितिक कहीं भी नहीं है क्योंकि यहां पर जो है अंतता भाया विहार की राजनिती में इतना खेल क्यों शुरू हो गया ऐसे ऐसे आदमी है तो का कि जैसे हम रहेंगे वह इसे ने लोग के देखेंगे बात देए मैं आपके बात देए सब उसी है उचा रहें कि गप नड़ाएं तो गप नड़ाए इंडिया का बिहार में चाहें कहीं पी अगर जो है कलेजा है अगर बीजेपी का तो चिराग पासवान के मुखमनेंदी के उमीदबार बना कर देखें अगर उन्हीं है उसको सर्कार आ गिया तो फिर जो कहला होगा जैंको कहेंगा यह दम आम जंता का दावा है करने से नहीं हो आप करता है नहीं करता है तो है नहीं करेगा तो लोग टेजास्वी आदब करें पिकाता है कि वहीं नवीभक हैं तो उसके दखाया के तना नौकरी रेजिया हूँ पिसलमियों तक था तेश्म और जीन पर उजयति करते हूं असरे थैसरी आहिए का प्रश्फ को भोडियागरिखň कुले तुमेर हैं और फ़िदि आपने प देख रहा करेंगा गाइगा अलिकेंट हैं यह की तो यह लोग ऊपस को नहीं नहीं लगेगे रहते हैं यह नेताओं का जो है ना यह संगठा बन चूटा है तो आप बिकास के बारे कि हम लाएंगे हम लाएंगे को हते हैं लगी करते कभी नहीं है थीना छोड़ी का लडाई चल रहा है कि नहीं तो यह जैसे माल लिया जाए कि भाईया घर में गार्जियन किसी एक आदमी को क्यों सब़ा गार्जियन करता है जो ऑब बिद्र पदेन रहता है तुम सुन्ता भले ही सब का है लेकिन निड्ने वही लेता है जो कुछ नहीं का आजा सकते हैं, उसमें जो भी बदलना हो बैदलाओ देखेंगा हम आने वाले जो समय में ठीक, उसमें जो होगा सामने आएगा, क्ल्चीराग पासवार ने जो इस समय है ριा में हमको समझ नहاعर म Precis का पिछ शबया रहा है सबसे ज़्यादा होता है। ढमारे सप्सक्राइब कि हमारे काभी है श्में होता है दनृध्र हट मैंस फ़ैंटेस्स में सब्सक्क्राइब प्लिटर होता है जानतायीत कंट कंगर न कहा Hmm तो यह लेकरके करन का इतना पीति परएद मोल सकते हैं आप type मघ्रलिक है कि सेंटर में सती हैं और पार्ट को प्रकार नहीं तेयर गालिका रहते हैं और पार्टी का नितीश कुमार ने बिहार में बहुत सारा काम किया है और बाकी पार्टी आपना अगर देखिए कोई कहा रहे है कि नितीश कुमार मतलब शहीं नहीं कर रहे हैं यह कर रहे हैं तो थुरह सा हिस्टिकल भी देख ले उनका उनका उनसे पहले क्या सिश्वेशन तब यह थो कहीं नहीं अभी जो है जैसे पल्टी मालने की बात है तो पल्टी या तो अजय прекar कर जांड़esser कुमार शारें में और अधसी प्रचल्व को निंग्य का रहें—ड बनाना चाहा है ।ael है इतना खेल शारा जी azul सबसे बड़ी बाद है कि हम लोगा वोट देखे तभी सुरक्षित रहेगा जब सरकार सुरक्षित कुमार जी को बड़ी इतना अच्छा माल लिया भया है अच्छा कर आपली का हर एक चीद दिया देते जारहे है रोजगार में कोई कमी नहीं हो रहा है अभी जो है भाईया इधर आईए अभी जो है सिक्षको वाली नौकरी निकली तो लोग बहुत खुश थे कहां चलिए अच्छी सरकार चल रही है अचर नौकरी मिलते रहता हैं विकास होते रहता है तो लोग को भी अच्छ को पर रहे हैं अचरा से नियूज कारे पलट गई तो जनता था, लोग Chloe m knocking on par alo पार्टी भी तब मिलाने के लिए एठा हुआ है आज एक तस्वीर देख रहे थे जिसमें निदीश कुमार के बगल में बैठके थुड़ा दूरी बना के बैठे वेते हैं उसका तो वही कामी है मगर हमारे अगला स्यम जो कि हमारी सिक्षाक भाभी हमारे देखें दो सब्सक्राइब नहीं हुआ है एक मंत भी नहीं हुआ जो कि डेवलेप्मेंट जो की बहुत सा उद्योग भी देने वाले हैं हरे चैतर में देख रहे हो रहा है नहीं क्या होता है वह जैसे किसी भी सरकार को तो थोड़ा सा समय चाहिए होता है थोड़ा मौका चाहिए घरखेंव इनशान शोपर नहीं और दीरेखें काम करता चला जाए लेकिन पता चले कि हुआ है की काम करना शुरूहीं हुआ तब अब तक योैं कुछ ने विद्धी जाएंगे उनको रहने वाले नहीं है फिराथ तीड़ के साथ का और विकास का विहार कुछ करा किया कलब नहीं बहुत पाहता है उतने दीन क्या हुआ अभी डेड़ अभी डेड़ एपाइट टेसल हुआ होगा अधेड़ साल में केतने लोगरी बटी सारे भी पाहले भाजपाक राज में सिर्फ हावाबाजी होती है चाचा भतिजा के जोड़ी बेश्ट है चाचा को लोग बहुत लोग ब्रगला देते हैं चाचा इधर चलिए बहुत भतिजा खाला ला बहुत समझदार व्यक्ति है इसलिए तो 20 साल से है उनको पता है कि कहां पे उनका बढ़ियां रहेगा कहां पुछा किया है अभी तक काम हम तो कहते हैं कि तेजस्त्वी जिंदाबाद था जिंदाबाद है और रहे गा शत्रा साल लहा होगा जदू के साथ सरकार बीजेपी का भाई एक बिसेस राज़े दर्जा नहीं दे पाया बीजेपी जो किंद्र में सरकार था उसका अच्छा तमाली गया भी तो फीर से कपल्टी मारने वाले हैं हम मानते हैं और कुछ सिराव सरकार मिलकर इसे इस्तेमाल किया जाता है लेकिन हमारे सरकार दो भी है कभी इधर कभी उधा कर इंतिजाम हो ज अपना नहीं रहता है इसलिए गठ बंधन कोई मजबूत नहीं रहता है अपने पर कोई नहीं होता है अपने पर करबास नहीं रहता है यहीं है कि कोई भी सरकार रहे कोई भी सरकार जाये लेकिन अगर बिहार की जनता का विकास होता है उनको रोजगार मिलता है उनका विकास का मार्ग अगर प्रशस्त होता है तो फिर सारा कुछ सही है वरना सब कुछ गलत है फिलाल इस एपिसोड में इतना ही अगले एपिसोड में हम लोग फिर से मिलेंगे एक नय मुद्दे के साथ लेकिन तब तक के लिए बाई बाई